भगवान की कृपाश्या और दर्सकों का प्यार मिला असरवाद दर्सकों का सब जगा फिक्चर हाउस पूल है सारे अट पहंती चतिस स्क्रीन में सब जगा पिक्चर हाउस पूल है आप मन देखा था न्यूज सेवेंटी टू और न्यूज सीजी ट्वेंटीफोर जैसे कि आप लोग देख रहे हैं न्यूज सेवेंटी टू की टीम पहुंची राइपूर के प्रभाट टाकिच में जहां पर सुपर ही फिल्म लगी है ले सुरू होगे मया के कहानी हमारे साथ फिल्म के डारेक्टर सतीज जैन जी हम सीधा बात करेंगे सबसे पहले स्वागात आपका नियूज सीजी ट्वेंटीफोर नियूज सेवेंटी टू में फिल्म के बारे में हमला थोड़ा कुछ बताओ यह फिल्म है अभी आज सभी जगा लगी है पूरे चत्विगड़ में और 18 सेंटर के कुल 35 स्कृइन में लगी है 35 टॉकीज में लगी है और भगवान की क्रिपाश्य और दर्सकों का प्यार मिला असर वाद दर सुगा वह सब जगा फिक्चर हाउस पुल है सारे 35 छ इस प्रrean में सब जगा प्रिक्चर हाउस पूल ले इल्शा जी और अम्लेश तो तरेन डेक्टर है एलसा भी ट्रेइंग वहां पहले बहुत काम कर चुकई नियूटूब कर चुका तो उनसे काम कराने में मुझे किया है और राइपूर में किया है काफी कम दिन में पिच्चर रेडी होगी इतना जल्दी करें आप मन उकर कैसे नहीं वह क्या इस्टोरी रेडी था मेरा मुजिक रेडी था यह दो चीज में टाइम लगता है बाकि फिर शूटिंग तो हम लोग करी लेते हैं कैसे भी करके 35 दिन में पिक्चर की शूटिंग कंप्लेट हुई थी और अभी हम लोग लेकर आ गया है चला हटकुनों देख लिके एक साल बाद ठीक एक साल बाद दूसरी फिल्म आ पिक्चर काफी सूपर हिट जा थे तो ओला लेकर आपन का कहना जो पब्लिक से पब्लिक से सिर्फ यही तो भीड भार से अगर बचना है भीड भार से बचना है इसे फैमिली लेकाओ कोई प्राबलम नहीं बस एडवांस बुकिंग करा लो बुक माईशे सो में पेटीम में एडवांस बुकिंग करा लो टिकेट के अपन वोकर बाद आओ सो टाइम पे आओ तब भी आपके सीट अब पहले बीना टिकेट के डारेक्ट टाकिज में आ जाओ तो आपना टिकेट लेवे तकलीफ हो ही भीड भार के तकलीफ उठाने प्राइब बहुत अच्छा बने हैं हमर पूरा टीम बहुत महनत करें और सतीज जैन सर के तो नाम ही काफी है वोकर हर फिल्म ब्लॉक बॉक इंडस्ट्री में एक धलान चालू हो थे जब इंडस्ट्री के दिन डूबे वाले रही थे तब तब हमर बीच में हमर जो गुरू हरे हमर डरेक्टर स्री सतीर जैन जी वो हमर इंडस्ट्री लाव भारे बर एक फिल्म बना थे इंडस्ट्री फिर से चल निकल थे उन फिल् है एक पहला बाद सभी जगह हाउस फुल रहा है बहुत ही अच्छा फुल्मन रंजन फिल्म है एक प्यारी सी लौवी स्टोरी है जो आप तो ही समझ में आने साब को समझ में नहीं आएगा अच्छा वह पहले काम करते थे लोगों को ऑडियंस को उनके काम किया अच्छा उनको मिल कर दो वह फिल्म उसके कारण चलने का है।